तो मेरे साथियों, पहला क्वेश्चन हमारे पास है आज। दो बिंदु आवेश प्लस नाइन ई एवं प्लस ई एक दूसरे से 16 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। इनके बीच एक आवेश क्यू को कहाँ रखा जाए कि वह संतुलन में हो। जब दो बल संतुलन में होते हैं तो F1 और F2 का मान कैसा होना चाहिए? बराबर होगा। जब एक फोर्स इधर से लगता हो, एक फोर्स इधर से लगता हो, तो उनका परिणामी शून्य होगा। तो दोनों बल कौन सी अवस्था में होते हैं? संतुलन अवस्था में होते हैं। तो उसने कहा है plus nine E, plus nine E और प्लस ई, दो आवेश है हमारे पास, एक तो है प्लस का नाइन ई और एक है प्लस का ई, जो एक दूसरे से एक दूसरे से ये 16 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित हैं। मान लिया ये ए पॉइंट है, ये हमारे पास बी पॉइंट है, और यहाँ पे एक बिंदु हमने मान लिया नाइन ई से एक्स दूरी पर एक बिंदु सी है, और यहाँ पे हमने आवेश लिया है क्यू। जब यहाँ से यहाँ तक की दूरी एक्स है तो यहाँ से दूरी इसकी हो जाएगी 16 माइनस कितनी हो जाएगी, एक्स हो जाएगी। अब ये प्लस नाइन ही आवेश है और यहाँ पे है प्लस का क्यू आवेश, तो एक दूसरे को जो इसके बीच में जो बल लगेगा वो लगेगा प्रतिकर्षण बल, और इसकी दिशा होगी इस तरफ। ये मान लिया हमारे पास है एफ वन, और ये वाला बल जो है इसकी दिशा इस तरफ होगी क्योंकि ये प्रतिकर्षण करेगा तो इसकी दिशा इस तरफ हो जाएगी, ये हो जाएगा एफ टू। मेरे साथियों हम जानते हैं जब हम एफ वन निकालेंगे तो F one is equal to हो जाएगा, भाई कूलाम के नियम से तो हम जानते हैं, तो हो जाएगा K into Q one into Q two upon क्या होता है यहाँ मेरे पास साथियों आर स्क्वायर. तो इसके अकॉर्डिंग ये हो जाएगा F one is equal to K, आवेश है यहाँ पे प्लस का नाइन ई इंटू आवेश है क्यू और दूरी यहाँ से दे रखी है एक्स स्क्वायर। जब हम दूसरा एफ टू निकालेंगे इसी प्रकार तो ये हो जाएगा के, ये हो जाएगा E into Q upon sixteen minus X का होल स्क्वायर। दोनों बल जो हैं वो संतुलन में हैं, संतुलन में है तो हम जानते हैं F one is equal to क्या होना चाहिए, एफ टू। दोनों बल संतुलन अवस्था में जब ही होंगे जब एफ वन बराबर क्या होगा, एफ टू होगा। और जब एफ वन बराबर एफ टू होगा तो एफ वन की वैल्यू हमारे पास है K into nine E into Q upon X square. इधर दे रखा है K into E into Q upon sixteen minus x का होल स्क्वायर। तो कैसे के जाएगा, ई क्यू से ई क्यू जाएगा, तो यहाँ बचेगा नाइन अपान एक्स का स्क्वायर बराबर one upon sixteen minus x का होल स्क्वायर। इसको ले सकते हैं थ्री अपान एक्स का होल स्क्वायर, और मेरे साथियों यहाँ हो जाएगा सिक्सटीन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। स्क्वायर से स्क्वायर हटा दे रहे हैं यहाँ से, तो ये हो जाएगा three upon x one upon sixteen minus x, cross multiply, तो सिक्सटीन थ्री जा हो जाएगा फोर्टी एट माइनस ये हो जाएगा three x is equal to ये हो जाएगा एक्स, तो फोर्टी एट is equal to हो जाएगा एक्स, इधर आके ये हो जाएगा प्लस का थ्री एक्स, तो ये हो जाएगा four x is equal to forty eight, तो एक्स is equal to आ जाएगा हमारे पास forty eight upon four twelve, तो एक्स is equal to आ जाएगा हमारे पास ट्वेल्व। तो हमने माना था यहाँ पे कि प्लस नाइन ई से क्यू आवेश को एक्स सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है और बिंदु सी पर दोनों कौन से अवस्था में है, संतुलन अवस्था में है, और जब संतुलन अवस्था में होंगे तो दोनों बलों का जो मान होगा वो क्या होगा, बराबर होगा। तो हमने पहला मन का बल का मान निकाला है और दूसरे बल का मान निकाल लिया मेरे साथियों, और यहाँ से हमने जब बराबर रखेंगे तो ये कट जाएगा, एक्स बराबर कितना आ गया बारह। हमने सेंटीमीटर माना था तो हम लिख सकते हैं प्लस नाइन ई, ई से क्यू आवेश को बारह सेंटीमीटर दूरी पर रखने पर संतुलन अवस्था में होंगे, यानी प्लस नाइन ई से बारह सेंटीमीटर होना चाहिए और प्लस ई से, अ, सोलह सिक्सटी में से ट्वेल्व हटा देंगे यानी फोर सेंटीमीटर होना चाहिए। तो ये हमारा आंसर रहेगा, एक्स बराबर कितना आएगा बारह सेंटीमीटर, यानी प्लस नाइन ई से बारह सेंटीमीटर की दूरी पर जो आ, अ, बल है वो कौन सा अवस्था में होगा, संतुलन अवस्था में होगा। ये दो हज़ार चौबीस के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा इस बार। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है अभी, क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, देखें सा-, अ, सही से जरा आ रहा है उस पर, सेट हो जाए, चलो ठीक है। देखिएगा, एक समान वैद्युत क्षेत्र में स्थित वैद्युत द्विध्रुव पर लगने वाले बल युग्म का आघूर्ण के लिए व्यंजक, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, या इसको पूछ सकते हैं एक समान वैद्युत क्षेत्र में स्थित वैद्युत द्विध्रुव पर लगने वाले महत्तम बलाघूर्ण का सूत्र प्राप्त कीजिए तथा इसके आधार पर वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा दीजिए। या कह सकते हैं हम, दूसरा इसी में क्वेश्चन लगा हुआ है, वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य के लिए सूत्र की स्थापना करनी है। दो क्वेश्चन है इसमें, एक तो है हमारे पास बल युग्म का आघूर्ण, यानी हम किसी वैद्युत द्विध्रुव को एक समान जब वैद्युत क्षेत्र में रखते हैं तो उस पर लगने वाले बल युग्म का हमें आघूर्ण बताना है। मेरे साथियों, हमने बताया था वैद्युत द्विध्रुव वो होता है जिस पर दो आवेश परिमाण में समान हो और चिन्ह में विपरीत हो और एक दूसरे से अल्प दूरी पर स्थित हो, तो इस बने निकाय को क्या कहते हैं हम? वैद्युत द्विध्रुव कहते हैं। और अगर यहीं पे हम बात करें P बराबर Q into two L, तो इसे कहते हैं वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। क्या कहते हैं इसे हम? वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। अब हम क्वेश्चन पे आते हैं, एक समान वैद्युत क्षेत्र में स्थित द्विध्रुव पर लगने वाले बल युग्म के आघूर्ण के लिए व्यंजक। क्वेश्चन तो हम देख चुके हैं, शुरू करते हैं। हमारे पास क्वेश्चन था, जब किसी वैद्युत द्विध्रुव को एक समान वैद्युत क्षेत्र में, यानी हमारे पास ये एक समान वैद्युत क्षेत्र है, ये एक समान वैद्युत क्षेत्र है और इसमें हमने एक रखा है वैद्युत द्विध्रुव। हम वैद्युत द्विध्रुव को एक समान वैद्युत क्षेत्र में थीटा कोण बनाते हुए रखेंगे। कैसा रखेंगे? यहाँ से थीटा कोण बनाते हुए रखेंगे। और थीटा कोण बनाते रखेंगे तो हमने पहले ही बता दिया, इस पर दो आवेश होते हैं, एक तो होगा माइनस का और दूसरा होगा प्लस का, और इनके बीच की दूरी होती है टू एल, अल्प दूरी जिसे कहते हैं हम, टू एल। अब ये पॉइंट हमारे रहेगा ए और ये पॉइंट रहेगा हमारे पास बी। मेरे बच्चों, जब किसी आवेश को वैद्युत क्षेत्र में रखते हैं तो उस पर एक बल काम करता है जिसे कहते हैं वैद्युत बल। तो ये प्लस क्यू आवेश है, एक वैद्युत क्षेत्र में रखा गया है तो इस पर एक बल काम करेगा जिसका मान होता है F बराबर ई क्यू। इधर इसके कारण लगेगा एक बल, तो इसका भी मान होगा F बराबर क्या होगा, ई क्यू, ई क्यू। तो ये क्रिया रेखा हो गई, यहाँ से इधर क्रिया रेखा, इसको हम मिला देंगे यहाँ से ये, तो ए बी उसको मान लेते हैं सी।
तो एक समान वैद्युत क्षेत्र हो गया, इसमें हमने क्या करा है, थीटा कोण पर एक वैद्युत द्विध्रुव को रखा है। जब हम ये वैद्युत द्विध्रुव को एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखते हैं तो इन आवेशों के कारण इस पर एक बल काम करता है, एक इस तरफ करता है और एक इस तरफ करता है, यानी दोनों बराबर बल हैं मगर ये विपरीत दिशा में एक दूसरे के काम करते हैं। यानी यहाँ पर देखा जाए एक बल युग्म बनता है, एक इधर लग रहा है और एक इधर लग रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, बल युग्म हो जाएगा। और जब ये बल युग्म कार्य करेगा तो इस वैद्युत द्विध्रुव को ये घुमाने का प्रयास करेगा, और जब घुमाने का प्रयास करेगा तो यहाँ पर एक बल युग्म काम करेगा। क्या करेगा, बल युग्म, बल युग्म का आघूर्ण, और बल युग्म का आघूर्ण होता है टाउ। क्या होता है, टाउ। तो मेरे साथियों इसकी थ्योरी लिख सकते हैं कि जब माना ए बी एक वैद्युत द्विध्रुव है जो एक समान वैद्युत क्षेत्र में थीटा कोण बनाते हुए रखा गया है, इस द्विध्रुव पर दो बल बराबर और विपरीत दिशा में कार्य करते हैं जो वैद्युत द्विध्रुव को वैद्युत क्षेत्र की दिशा में घुमाने का प्रयास करते हैं। अतः इस बल युग्म के कारण लगने वाले बल युग्म का आघूर्ण, किसका, बल युग्म का आघूर्ण, और बल युग्म का आघूर्ण होता है टाउ, और टाउ बराबर होता है बल गुणा क्रिया रेखा तक की लंबवत दूरी, लंबवत दूरी। तो क्रिया रेखा तक की लंबवत दूरी यानी यहाँ से हो गया बीसी, क्या हो गया बीसी, और हमारे पास बल है, एक बल का परिमाण लगाना है EQ, क्या लगाना है EQ। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, त्रिभुज एबीसी में, त्रिभुज एबीसी में हमें यहाँ से बीसी का मान निकालना है। तो बीसी हो जाएगा लंब और ये हो जाएगा कर्ण। तो लंब बटे कर्ण किसका होता है, साइन का फार्मूला होता है। तो साइन थीटा is equal to लंब बटे कर्ण, तो लंब इसमें कितना है बीसी और कर्ण इसमें है टू एल, तो बीसी का मान आ जाएगा यहाँ से two L sine theta, BC का मान आ गया हमारे पास। अब हमारे पास सूत्र है बल गुणा क्रिया रेखा तक की लंबवत दूरी। तो ये बल, बल का मान कितना है EQ, तो यहाँ पे हम वैल्यू लगाएँगे तो ये हो जाएगा tau is equal to E Q गुणा क्रिया रेखा तक की लंबवत दूरी। तो क्रिया रेखा तक की लंबवत दूरी क्या है हमारे पास, टू एल साइन थीटा।
तो टाउ बराबर हो जाएगा E into Q into two L sine theta. तो हम जानते हैं Q into two L, Q into two L is equal to क्या होता है P। तो टाउ is equal to हो जाएगा P, इसको क्या ले सकते हैं हम, P ले सकते हैं, उसको क्या लिखेंगे E, और ये हो जाएगा साइन थीटा। तो हमारा ये आ जाएगा टाउ बराबर P साइन थीटा। जब हम किसी वैद्युत द्विध्रुव को एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखते हैं तो उस पर लगने वाले बल युग्म का आघूर्ण होता है टाउ बराबर पी साइन थीटा। और हमसे यही पूछा गया था, हमसे यही पूछा गया था, हमसे यही पूछा गया था कि जब किसी वैद्युत द्विध्रुव को एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखते हैं तो उस पर बल युग्म का आघूर्ण ज्ञात करो। तो हमने जब एक समान वैद्युत क्षेत्र, मतलब एक समान वैद्युत क्षेत्र में किसी वैद्युत द्विध्रुव को रखा है तो उस पर लगने वाले बल युग्म का आघूर्ण होता है टाउ बराबर पी साइन थीटा। क्या होता है? टाउ बराबर पी साइन थीटा। तो इसका लिख लोगे कि हम जब किसी वैद्युत द्विध्रुव को एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखते हैं थीटा कोण बनाते हुए, तो उस पर एक बल युग्म कार्य करता है जो वैद्युत ध्रुव को घुमाने का प्रयास करता है। अतः इस बल युग्म के कारण लगने वाले बल युग्म का आघूर्ण टाउ बराबर बल गुणा क्रिया रेखा तक की लंब दूरी, क्रिया रेखा तक की हम दूरी पीसी निकाल लेंगे, बीसी बराबर होगा टू एल साइन थीटा, और यहाँ पे हम मान लगाएंगे इसका, तो टाउ बराबर हो जाएगा E Q into two L sine theta, और हम जानते हैं क्यू इंटू टू एल बराबर क्या होता है, पी होता है, तो टाउ बराबर क्या आ जाएगा, पी साइन थीटा आ जाएगा। यानी ये हमारा क्वेश्चन हो गया यहाँ से। दूसरी बात इसमें यह पूछी गई थी, उसने ये पूछा गया था बल आघूर्ण का सूत्र प्राप्त कीजिए, बल आघूर्ण का सूत्र प्राप्त कीजिए तथा इसके आधार पर वैद्युत द्विध्रुव की परिभाषा भी दीजिए। और हमसे पूछा गया था, अच्छा ये है, एक समान वैद्युत क्षेत्र में स्थित द्विध्रुव पर लगने वाले महत्तम बल आघूर्ण और उसकी परिभाषा बतानी थी, और उसके बाद कार्य निकालना था। उसके आगे क्वेश्चन देखते हैं, इसके आगे करते हैं हम। देखो इधर, अब हमने फार्मूला निकाला है टाउ बराबर पीई साइन थीटा। यदि हम थीटा बराबर जीरो डिग्री ले तो टाउ बराबर हो जाएगा पीई साइन जीरो, और हम जानते हैं साइन जीरो का जो मान होता है वो जीरो होता है, इसलिए टाउ का मान कितना होगा जीरो, और ये टाउ कहलाएगा मिनिमम। क्या कहलाएगा? मिनिमम मान होगा। अब हम बात करेंगे अधिकतम, यानी थीटा बराबर हो नब्बे डिग्री, यानी द्विध्रुव को वैद्युत क्षेत्र के लंबवत रखने पर, तो टाउ इजकल टू हो जाएगा पी ई साइन नब्बे। हम जानते हैं तो इसको कहेंगे टाउ मैक्सिमम पी ई और साइन नब्बे की वैल्यू होती है वन, तो हमारे पास टाउ मैक्सिमम जो आ जाएगा वो आ जाएगा पी ई। तो ये टाउ मैक्सिमम पूछा गया तो टाउ मैक्सिमम हो जाएगा पी ई। अगर हम यहां से पी की बात करें तो ये हो जाएगा tau maximum is equal to E. अगर ई की वैल्यू वन हो तो पी is equal to क्या आ जाएगा, टाउ मैक्सिमम। अगर इसकी हम परिभाषा दें तो हम कह सकते हैं जब किसी वैद्युत द्विध्रुव को एकांक वैद्युत क्षेत्र में, किसमें, एकांक, ई बराबर क्या होता है, एक न्यूटन प्रति कूलाम में वैद्युत क्षेत्र के कैसे रखा जाए, लंबवत रखने पर, कैसे रखने पर, लंबवत रखने पर उस पर लगने वाले बल युग्म का आघूर्ण उसके वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के क्या होता है, बराबर होता है। अगर हम वैद्युत ध्रुव को वैद्युत क्षेत्र के लंबवत रखा जाए और वैद्युत क्षेत्र का मान कितना होना चाहिए, एक होना चाहिए, एक न्यूटन प्रति कूलाम, तो उस पर लगने वाले बल युग्म का आघूर्ण उसके वैद्युत ध्रुव आघूर्ण के बराबर होता है। तो ये हमारा पूरा क्वेश्चन खत्म हुआ। अब इसके बाद हम निकालेंगे इसका कार्य। कार्य कैसे निकालेंगे वो देखो। कार्य उसने पूछा है जब वैद्युत द्विध्रुव को एक समान वैद्युत क्षेत्र में घुमाने में किया गया कार्य, तो हम जानते हैं जब किसी वैद्युत द्विध्रुव को वैद्युत क्षेत्र से डी थीटा तक घुमाने में किया गया कार्य, किया गया कार्य, तो ये हो जाएगा D W equal to tau into D theta. और हम जानते हैं अभी हमने टाउ बराबर निकाला था, टाउ बराबर क्या था हमारे पास, पी साइन थीटा। तो डी डब्ल्यू इक्वल टू, तो ये हो जाएगा P E sine theta into क्या हो जाएगा, डी थीटा। यदि द्विध्रुव को थीटा वन से थीटा टू तक घुमाने में किया गया कार्य, तो ये पूरा कार्य निकलेगा यहाँ से, तो लिमिट आ जाएगी थीटा वन से कितनी आ जाएगी थीटा टू, और यहाँ पे मान हो जाएगा इसका P E sine theta into क्या हो जाएगा डी थीटा, क्योंकि पहले हम सूक्ष्म थीटा तक घुमाया था तो कार्य भी सूक्ष्म होगा। अब हम क्या करेंगे, ये द्विध्रुव को थीटा वन से थीटा टू तक घुमा दें तो इसमें कितना कार्य होगा, तो हम जानते हैं यहाँ पे डी थीटा है तो इंटीग्रेशन किसका होगा, थीटा को होगा, तो ये हो जाएगा डब्ल्यू इक्वल टू, यहाँ से पी बाहर ले लो और यहाँ बचेगा थीटा वन से theta two sine theta into D theta, तो डब्ल्यू बराबर हो जाएगा पी ई और साइन का होता है माइनस कॉस, इंटीग्रेशन होता है साइन का क्या होता है इंटीग्रेशन माइनस कॉस होता है, तो ये हो जाएगा थीटा वन से कितना हो जाएगा थीटा टू, तो डब्ल्यू बराबर हो जाएगा पी ई, अब लिमिट लगाएँगे यहाँ पे हम, तो upper limit minus lower limit, तो थीटा की जगह पे थीटा टू आ जाएगा माइनस लोअर लिमिट, तो माइनस का हो जाएगा यहाँ पे कॉस थीटा वन, तो ये डब्ल्यू बराबर हो जाएगा P E minus minus plus हो जाएगा, तो ये हो जाएगा cos theta one minus cos theta two. जब किसी वैद्युत द्विध्रुव को एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो उसके द्वारा किया गया कार्य होता है W बराबर P E cos theta one minus cos theta two. यदि द्विध्रुव को साम्य अवस्था से थीटा कोण पे घुमाया जाए, यानी थीटा वन इक्वल टू क्या हो जीरो और थीटा टू क्या हो बेटा थीटा, यानी साम्य अवस्था से थीटा कोण तक, तो W बराबर आ जाएगा P E cos theta one की जगह पे आ जाएगा जीरो, कॉस जीरो का मान होता है वन माइनस क्या हो जाएगा यहां से कॉस थीटा हो जाएगा। यानी जब किसी वैद्युत द्विध्रुव को एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखते हैं तो उसको घुमाने में किया गया कार्य होता है W बराबर P E cos theta one minus cos theta two. Theta one बराबर जीरो डिग्री मानेंगे। अगर वैद्युत ध्रुव को साम्य अवस्था से थीटा कोण पे घुमाएंगे तो इसके द्वारा किया गया कार्य क्या होगा, W बराबर क्या होगा P E one minus cos theta. इसमें ये जो हमारी वीडियो है बहुत स्पेशल होने वाली है यूपी बोर्ड 2024 के लिए। इसमें एक से एक बेहतरीन क्वेश्चन होगा, कम से कम जितना ये जो पहला चैप्टर है हमारे पास, जितना अगर साल बनेगा तो यहीं से आएगा पूरा पूरा, और आराम से इसमें सवाल ही बहुत बेहतरीन है। आगे देखिएगा, थोड़ा अभी चलाने में थोड़ी दिक्कत हो रही है, देखते हैं फिर आगे, क्लीन करो उसको, सिलेक्ट करो। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम।
अगला क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। थोड़ा सेट कर लें इसको हम जरा, अरे बहुत बढ़िया, हाँ, ये है, आ गया, चलो छोड़ो, सही है। देखिएगा बेहतरीन क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा 2024 के लिए। दो धन आवेश जो कि परस्पर 0.1 मीटर की दूरी पर हैं, एक दूसरे को 18 न्यूटन के बल से प्रतिकर्षित करते हैं। यदि दोनों आवेशों का योग 9 माइक्रोकूलाम हो तो उनके अलग-अलग मान ज्ञात करो। यानी यहां पर दो आवेश हैं, उन दोनों का योग दे रखा हमें, कितना दे रखा मेरे साथियों, 9 माइक्रोकूलाम। कितना दे रखा है, दो म-, 9 माइक्रोकूलाम। और हमें आवेश के बारे में बताना है, वो आवेश का मान है कितना, पहला कितना है, दूसरा कितना है। तो उसने कहा दो आवेश, कैसे आवेश हैं, धन आवेश हैं। तो हमने पता नहीं है, तो हमने मान लिया कि दो धन आवेश हैं। कितने हैं, दो धन आवेश। माना आवेश Q1 बा Q2 है। उसने कहा दोनों आवेशों का योग 9 माइक्रोकूलाम है, इन दोनों का जो योग है Q1 plus Q2 कितना है, 9 माइक्रोकूलाम। और एक माइक्रो में होते हैं 10 की पावर माइनस छह। इसको बना देंगे इक्वेशन नंबर 1, यानी Q1 plus Q2 दे रखा है हमें 9 माइक्रोकूलाम। हमने मान लिया है कि दो आवेश यहाँ पे Q1 व Q2 है। अब उसने क्या कहा है, एक दूसरे से 0.1 मीटर की दूरी पे रखे गए हैं, यानी देखा जाए तो एक आवेश ये है और एक आवेश ये है, 0.1 मीटर की दूरी पे रखे गए हैं यहां से, और इन पे एक बल लग रहा है। कितना बल लग रहा है, 18 न्यूटन लगता है। तो किसके नियम से भाई, कूलाम भैया के नियम से। तो इनका नियम क्या था, F बराबर 9 गुणा 10 की पावर 9 into Q one into Q two बटे दूरी का स्क्वायर। दूरी कितनी है यहाँ पे, 0.1 का स्क्वायर। तो F की वैल्यू हमें दे रखी है, F कितना लग रहा है यहाँ पे, 18 न्यूटन। कितना लग रहा है, 18 न्यूटन लग रहा है ये। तो यहाँ पे लगाएंगे 18 इजकल टू 9 गुणा 10 की पावर 9, और ये हो जाएगा Q one into Q two, और इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जाएगा 0.01। इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्यू वन क्यू टू का मान निकलेगा यहां से।
तो ये हो जाएगा 18 multiply point zero one upon nine into ten to power nine. यहाँ हो जाएगा नौ दूनी कितने हो गए ये? अठारह हो गए। तो यहाँ से Q one into Q two आ जाएगा हमारे पास दो गुणा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन ऊपर जाएगी, ये पावर हो जाएगी माइनस की नौ। यहाँ से पावर बढ़ेगी दो तो ये हो जाएगा Q one into Q two दो गुणे दस की पावर माइनस दस, नौ और दो ग्यारह हो गई, कितनी हो गई? माइनस का ग्यारह। यानी हम कह सकते हैं Q one into Q two बराबर दूरी का स्क्वायर है, पॉइंट वन हो गया, ठीक है, नौ आ गए, ठीक है, ऊपर जाएगा माइनस का नौ हो जाएगा और ये वन और टू एक दो बढ़ जाएँगे तो माइनस को जाएँगे, नौ दो कितने हो गए, ग्यारह हो गए। अगर यहाँ पे बारह बनाना चाहते हो तो दस से मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा बीस इंटू दस की पावर माइनस बारह। ये हमारे पास आ गया क्यू वन क्यू टू का मान। मेरे साथियों हमें निकालना है क्यू वन क्यू टू का मान, इसलिए हमारे पास एक समीकरण थी Q one plus Q two का मान दे रखा है, तो हमें चाहिए Q one minus Q two या द्विघात समीकरण हल करें इसको। तो मेरे साथियों एक सूत्र होता है Q one minus Q two का होल स्क्वायर इक्वल टू, इसको लिख सकते हैं हम Q one plus Q two का whole square minus four into Q one into Q two. तो Q one minus Q two का whole square is equal to, इसकी वैल्यू आई है ट्वेंटी इंटू दस की पावर माइनस बारह का whole square minus four into, इसकी वैल्यू कितनी थी, माइनस का छः। अरे Q one plus Q two का मान गलत हो गया, यहाँ से साफ हो जाएगी ऐसे, इस पे, हाँ यहाँ पे, हाँ ठीक। कलर कैसे बदले इसका थोड़ा इस पे, अच्छा ठीक।
हाँ तो मेरे साथियों Q1 one plus Q two का मान रखना तो Q1 one plus Q two का मान हमारे पास नाइन है। तो ये हो जाएगा हमारे पास Q1 one minus Q two का होल स्क्वायर और ये हो जाएगा nine into ten to power minus six का whole square minus four into ये हो जाएगा ट्वेंटी मल्टीप्लाई दस की पावर माइनस बारह। तो ये हो जाएगा Q one minus Q two का होल स्क्वायर और ये हो जाएगा एट्टी वन मल्टीप्लाई दस की पावर माइनस छः दूनी बारह हो जाएँगे और ये हो जाएगा अस्सी बाई बीस चौक अस्सी होते हैं और गुणा दस की पावर हो जाएगा माइनस का बारह। अगर हम Q one plus minus Q two की बात करें यहाँ पे तो ये हो जाएगा एक बचेगा यहाँ पे, एक गुणा दस की पावर कितना बचेगा माइनस का बारह बारह आ गया यहाँ। ये समीकरण हमारे पास हो गई, अभी नहीं, एक बच्चा भी इसका वर्गमूल लेना हमें, तो ये हो जाएगा Q one minus Q two और जब इसका हम स्क्वायर हटाएँगे तो एक का वर्गमूल एक होता है, उसका आधा हो जाएगा तो दस की पावर बचेगा माइनस का छः और ये समीकरण हो जाएगी हमारे पास दो, कितनी हो जाएगी यहाँ पे दो। अब समीकरण एक दो को हल कर लेंगे हम, समीकरण एक बा दो को हल करने पर हल करेंगे तो पहली है Q one plus Q two equal to नौ गुणा दस की पावर माइनस छः और दूसरी हमारे पास Q one minus Q two equal to one गुणा दस की पावर माइनस छः ये है। जब इसको सोल्व करेंगे तो ये माइनस प्लस कट जाएँगे तो यहाँ हो जाएगा two Q one equal to नौ एक कितने हो जाएँगे दस गुणा दस की पावर माइनस छः, तो क्यू वन का मान आ जाएगा दो पंजा दस, तो ये हो जाएगा पांच गुणा दस की पावर माइनस का छः कूलाम। या ले सकते हैं क्यू वन बराबर पांच माइक्रो कूलाम। हमारा जो पहला आवेश आ चुका है क्यू वन कितना आया है पांच माइक्रो कूलाम, और जब दूसरे की बात करेंगे तो दोनों का योग नौ था तो एक पांच है तो दूसरा कितना हो जाएगा चार माइक्रो कूलाम। अगर मान निकालना चाहते हो तो क्यू वन का मान चौ यहां रख देना और चौ यहां रख देना। अगर यहां रखेंगे तो फाइव, तो इधर आके माइनस हो जाएगा, नाइन कितना हो जाएगा चार, यानी क्यू टू का जो मान होगा वो कितना हो जाएगा चार माइक्रो कूलाम। तो एक का मान होगा पांच माइक्रो कूलाम, यानी पांच माइक्रो कूलाम के दोनों आवेश होंगे जो एक दूसरे से इतने दूरी पर रखे जाएंगे तो उस पर अठारह न्यूटन का बल लगेगा, उनका योग कितना होगा नौ माइक्रो कूलाम होगा। बढ़िया क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन समझ लो पहले, वेरी important questions.
वेरी वेरी important question है। क्वेश्चन कैसे पूछा सकता है देख लीजिएगा। किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय, निरक्षीय ना पूछ के उसको पूछ सकता है अनुप्रस्थ स्थिति में किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। निरक्षीय भी कह सकते हैं या द्विभाजक कह सकते हो, तीन तरीके से पूछ सकता है, निरक्षीय, अनुप्रस्थ या द्विभाजक। किसके कारण? वैद्युत द्विध्रुव के कारण, वैद्युत द्विध्रुव के कारण। देखो क्वेश्चन बड़ा है, थोड़ा थोड़ा ऊपर कर लें इसको, ये हटा दो उसका कोई नहीं, ये है। तो ध्यान समझें, उसने कहा है किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में, तो एक वैद्युत द्विध्रुव है, हमने कहा जो वैद्युत द्विध्रुव होता है, जो वैद्युत द्विध्रुव होता है उस पर दो आवेश समान और विपरीत होते हैं। प्रकृति में समान, प्रकृति में विपरीत होते हैं और परमाणु में कैसे होते हैं? समान होते हैं। मान लिया एक बिंदु यहाँ पे क्या है, ये ए है और यहाँ पे क्या है, ये बी है। इनके जो बीच की दूरी अल्प दूरी है वो कितनी है, यहाँ से टू एल है। कितनी है? टू एल है। और निरक्षीय स्थिति में है तो इसका एक मध्य बिंदु है हमारे पास, मध्य बिंदु हमने ले लिया यहाँ पे ओ है। समद्विभाज्य भी कह सकते हैं, निरक्षीय स्थिति में समद्विभाजिक या अनुप्रस्थ स्थिति में बता सकते हैं। तो इस बिंदु ओ से कितनी दूरी पर, स्मॉल are दूरी पर, स्मॉल are दूरी पर एक बिंदु हमने लिया है पी। क्या लिया है बिंदु? पी लिया है, पी बिंदु है मेरे बच्चों। अब हमें क्या करना है, ये दूरी कितनी हो जाएगी यहां से एल, और इधर की दूरी भी कितनी हो जाएगी ये एल। अब हमें करना क्या है, पी को ए से मिला दो, इसको हम बी से मिला देंगे, मिला दिया। अब इसके लिए हम क्या करते हैं, ये लंब समद्विभाजक है तो हमें इसके लिए हमें पी ए और पी बी का मान निकालना है। तो मेरे साथियों यहां पे देखा जाए तो जो पी ए होगा वो पी बी के बराबर होगा, क्योंकि हम जानते हैं पाइथागोरस प्रमेय लगेगी, तो ये दूरी आर है और ये क्या है, आधार है, ये लंब है तो कर्ण बराबर होता है, तो इसकी दूरी हो जाएगी R square plus L square. इसकी दूरी बात करेंगे तो ये हो जाएगा आर स्क्वायर और प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे एल स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे।
अब हमें क्या करना है यहाँ पे, बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। अब यहाँ पे देखा जाए तो PA बराबर क्या हो गया, PB, और इसकी दूरी आ गई है निकल के हमारे पास R square plus L square. अब सबसे पहले हम लिखेंगे कि माना ए बी एक वैद्युत द्विध्रुव है जो ऐसे माध्यम में रखा गया है जिसका परावैद्युतांक के है। इससे मध्य बिंदु ओ से स्मॉल are दूरी पर एक बिंदु P है जिस पर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। थ्योरी अपने आप से ले सकते हैं कि ए बी एक वैद्युत द्विध्रुव है जिसका द्विध्रुव आघूर्ण टू क्यू एल है, जो ऐसे माध्यम में रखा गया है जिसका परावैद्युतांक के है। इससे स्मॉल are दूरी पर एक बिंदु P है जिस पर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। अब सबसे पहले हम बात करेंगे द्विध्रुव है यहाँ पर, अरे तो इसमें क्या करना है, यहाँ पे तो ये माइनस का क्यू आवेश होगा और यहाँ पे क्या होगा, ये प्लस क्यू आवेश होगा। जब ये माइनस क्यू आवेश है और यहाँ पे क्या है, ये प्लस क्यू आवेश है, तो हम जानते हैं बिंदु पी पर कोई जब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं तो प्लस आवेश के कारण निकालते हैं। तो यहाँ पर इसके कारण जो तीव्रता निकलेगी वो इस तरफ होगी, यानी इसकी दिशा इस तरफ होगी और ये हो जाएगा हमारे पास E1, और ये अपनी ओर खींचेगा तो यहाँ पे जो तीव्रता निकलेगी और ये इसका मान हो जाएगा E2, E2। और बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता दो घटकों में बटेगी, एक तो गया क्षैतिज घटक, एक हो जाएगा ऊर्ध्वाधर घटक इधर ये, तो ये हो जाएगा E1, ये हो जाएगा साइन थीटा और ये हो जाएगा हमारे पास E2 sine theta, और यहां पर रहेगा E, ये परिणामी तीव्रता है इसकी, तो ये थीटा है यहाँ पे, ये भी थीटा है, तो यहाँ पे हो जाएगा, इसको हम कह सकते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा E1 cos theta कह सकते हैं इसको हम, और इसको कह सकते हैं हम E2 cos theta कह सकते हैं, और ये दोनों आपस में जुड़ जाएंगी तो यहाँ पे क्या निकलेगी, परिणामी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकलेगी। एक बार फिर से समझ लीजिएगा कि हमारे पास ए भी एक वैद्युत द्विध्रुव है जो ऐसे माध्यम में रखा है जिसका परावैद्युतांक के है, इसके मध्य बिंदु ओ से स्मॉल are दूरी पर एक बिंदु P है जिस पर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। प्लस क्यू आवेश के कारण जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी तो ये क्या करेगी, प्रतिकर्षण करेगी, तो इसकी E1 दिशा इस तरफ हो जाएगी और ये वाली अपनी ओर आकर्षण करेगी तो E2 इधर हो जाएगा। यहां से बिंदु P ऊर्ध्वाधर बिंदु है तो यहां पर जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी दो घटकों में विभाजित होगी, ऊर्ध्वाधर घटक और क्षैतिज घटक। तो ऊर्ध्वाधर घटक होगा E1 sine theta और ये वाला होगा E2 sine theta, ये वाला होगा E1 cos theta, ये होगा E2 cos theta. आगे कहानी सुनते हैं, देखिएगा मेरे बच्चे, प्लस क्यू आवेश के कारण, प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता तीव्रता। तो प्लस क्यू आवेश के कारण निकल रही है E1 और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र हम पहले ही बता चुके हैं, सूत्र होता है E बराबर one upon four pi epsilon naught Q upon R square. तो इसकी मदद से तो ये हो जाएगा E one बराबर one upon four pi epsilon naught Q upon, अब दूरी देखो यहाँ से यहाँ तक की कितनी है, तो कितनी है under root R square plus L square. समीकरण हो गई एक। इसी प्रकार माइनस क्यू आवेश के कारण निकलेगा, माइनस क्यू आवेश के कारण बिंदु P पर तीव्रता, तो ये हो जाएगा E two equal to one upon four pi epsilon naught Q upon, और इसकी भी दूरी वही रहेगी, तो ये हो जाएगा R square plus L square का होल स्क्वायर, क्योंकि तीव्रता में सूत्र होता है स्क्वायर का होल स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि आर स्क्वायर होता है यहाँ पे। ये हमारे पास समीकरण कितनी आ गई, दो आ गई। अब यहाँ पे देखा जाए तो जो E1 है E2 के बराबर आ गया, भाई E1 बराबर क्या आ गया, E2 आ गया, क्योंकि दूरी समान है। जब समान है तो E1 E2 जब बराबर हैं तो हम जानते हैं E1 sine theta और E2 sine theta क्या होंगे, आपस में बराबर होंगे। और जब ये बराबर हैं तो इनकी जो दिशा है कैसी है, वो विपरीत है। विपरीत है और बराबर होने के कारण ये क्या हो जाएगी, निरस्त हो जाएगी। तो ये बात लिखनी पड़ेगी कि बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता दो घटकों में वियोजित हो जाती है, ऊर्ध्वाधर घटक और क्षैतिज घटक। ऊर्ध्वाधर घटक बराबर और विपरीत होने के कारण परस्पर निरस्त हो जाते हैं और क्षैतिज घटक आपस में जुड़कर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता प्रदान करते हैं। अतः बिंदु P पर परिणामी तीव्रता, परिणामी तीव्रता निकालनी, ध्यान रखना, क्योंकि E1 sine theta E2 cosine theta आपस में निरस्त हो जाएँगे, और क्योंकि ये हमने यहाँ पर E1 और E2 दोनों क्या आ गए, बराबर आ गए। जब E1 E2 बराबर आ गया है तो इनकी दिशा दोनों की कैसी है, एक मतलब विपरीत है, और दोनों आपस में बराबर होने के कारण परस्पर निरस्त हो जाएँगे, और ये वाले जो हैं एक ही दिशा में हैं, तो इस कारण ये दोनों क्या हो जाएँगे, जुड़ जाएँगे, जो बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को प्रदान करेंगे, यानी परिणामी तीव्रता को बताएँगे। तो मेरे साथियों, तो E बराबर जो परिणामी तीव्रता होगी यहाँ पर वो हो जाएगी हमारे पास ई बराबर हो जाएगा E one cos theta plus E two cos theta. अब यहाँ पे देखा जाए तो ई वन बराबर क्या है, ई टू है, और जब ई वन बराबर ई टू है तो हम मान सकते हैं यहाँ पर तो ये दोनों एक ही जैसे हो जाएँगे, तो ई वन चाहो लिख लो चाहे ई टू लिख लो, तो इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, two E one cos theta. E one का मान तो हमारे पास है, चाहे ये लगा दो चाहे ये लगा दो, कॉस थीटा का मान नहीं है। तो हमें क्या करना है, इस चित्र से चौत्रिभुज ए ओ पी ले लो, चौत्रिभुज ओ पी बी ले लो। अगर हम बात चाहो यहाँ साइड से निकाल लें तो अगर हम कॉस थीटा की बात करें तो होता है आधार बटे कर्ण, तो इसमें आधार कितना है एल और कर्ण कितना है ये वाला, तो ये हो जाएगा L upon under root R square plus L square. अब अगर यहाँ पे मान रखें हम तो ई बराबर टू और ई वन की वैल्यू हम निकाल चुके हैं, तो कितनी है इसकी one upon four pi epsilon naught Q upon square से ये रूट कट जाता है तो यहाँ से रूट हट जाएगा, तो ये हो जाएगा R square plus L square, और कॉस थीटा का मान लगा देंगे जो हमने निकाला है, L upon R square plus L square. और मेरे साथियों हम जानते हैं रूट है तो इसको हम क्या ले सकते हैं, पावर भी बना सकते हैं, यानी R square plus L square की पावर क्या ले सकते हैं हम, वन बाई टू ले सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, वन बाई हम टू लगा सकते हैं। चलो तो देख लिया होगा, आगे देखते हैं हम। तो ई बराबर हो जाएगा मेरे साथियों यहाँ पे one upon four pi epsilon naught two Q L, two Q L is equal to मेरे साथियों वन बाई टू जे है और वन जे है, तो हम जानते हैं वन बाई टू और प्लस वन ये हो जाएगा थ्री बाई टू, तो इसको लिख सकते हैं हम R square plus L square की पावर थ्री बाई टू। एक बात और बता दें, हम जानते हैं two Q L is equal to क्या होता है, पी होता है, तो इसकी जगह पे क्या आ जाएगा, पी आ जाएगा, तो ई बराबर हो जाएगा one upon four pi epsilon naught P upon R square plus L square की पावर थ्री बाई टू। देखा जाए तो आर की तुलना में एल का मान छोटा है, तो आर स्क्वायर की तुलना में एल स्क्वायर का मान बहुत ही छोटा होगा, इसलिए एल स्क्वायर को, को छोड़ने पर या नगण्य मानने पर जो भी।
छोड़ने पर। और जब ये एल स्क्वायर छूटेगा तो ये हो जाएगा ई बराबर one upon four pi epsilon naught Q upon, और जब एल स्क्वायर छूटेगा तो ये हट जाएगा तो आर स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू, और टू से टू ये कट जाएगा यहाँ से, तो ई बराबर आ जाएगा one upon four pi epsilon naught P upon R की घात तीन। तो मेरे साथियों ये डेरिवेशन हो गया निरक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी वैद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र होता है ई बराबर one upon four pi epsilon naught P upon R की घात तीन। एक नंबर अगर पूछेंगे तो खाली सूत्र पूछ लेंगे इसमें, और अगर डेरिवेशन आएगा तो पाँच नंबर में आता है और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इसके ऊपर जो सवाल होंगे वो अगली वीडियो में मिल जाएँगे आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन। वो कह रहा है कि दो ठीक एक जैसी धातु की गोलियाँ, यानी यहाँ पे धातु की गोलियाँ हैं वो एक जैसी हैं, जिन पर विभिन्न परमाणुओं के सजातीय आवेश हैं। आवेश कहते हैं सजातीय हैं, मगर पता नहीं है उनका मान कितना है। जब एक दूसरे से 0.5 मीटर की दूरी पर रखी जाती हैं तो 0.108 न्यूटन के बल से प्रतिकर्षित करती हैं। यानी यहाँ पर जो प्रतिकर्षण बल हो रहा है, और जब प्रतिकर्षण बल होगा तो इसका मतलब है कि आवेश जो है वो समान होंगे। जब उन्हें आपस में स्पर्श कराकर पुनः उतनी ही दूरी पर रखा जाए, यानी उनको हम फिर क्या करेंगे, पहले तुमने कहा कि दो गोले हैं, वो एक दूसरे से इतनी दूरी पर हैं, कितनी दूरी पर, 0.5 मीटर की दूरी पर, तो उस पर बल इतना लगता है। फिर उसने कहा है कि उन्हें आपस में स्पर्श करा दो, यानी दो गोले लिए हमने आपस में स्पर्श करा दे, फिर उनको जहाँ पे रखे थे वहीं पे रख दो जाके, उतनी दूरी पर रखा जाता है, तो वे एक दूसरे को इतने बल से, यानी बल दे रखा है, इतने बल से वो क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करती हैं। तो प्रत्येक पर, प्रत्येक का प्रारंभिक आवेश ज्ञात करो। प्रत्येक गोले पर हमें आवेश बताना है कि प्रत्येक गोले पर आवेश कितना है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, देखेंगे। तो उसने कहा धातु की गोलियाँ जिन पर विभिन्न परिणामों के सजातीय आवेश हैं, तो हमें आवेश नहीं पता है तो आवेश को हम मान लेते हैं। आगे छोटा ना होगा ना जी, हम क्या करें, हम्म इस पे लिख सकता है, उधर, हाँ? उधर नहीं जाएगा ये। चलो भाई फिर, अरे यार सब गड़बड़, अरे यार वहीं पर रहेगा। चलो इधर आ जाएगा, अरे इतने में उधर आ जाएगा, उधर से ठीक। दो ठीक एक जैसी धातु की गोलियाँ, तो हमने माना पहली धातु पर Q1 आवेश तथा दूसरी धातु पर गोली यार Q2 आवेश है, ये मान लिया हमने। फिर उसने कहा जब एक दूसरे से 0.5 मीटर की दूरी पर रखी जाती हैं, यानी ये है तो एक गोली जे है हमारे पास और एक गोली हमारे पास ये है, मान लिया ये ए है और ये क्या है, बी है। अब इस पे हमें आवेश नहीं पता, तो हमने मान लिया इस पर आवेश क्या है, Q1 है और इस पे क्या है, Q2 है। अब वो कह रहा है एक दूसरे से 0.5 मीटर की दूरी पर हैं, यानी इनकी जो दूरी है वो कितनी है, 0.5 मीटर है। इस पे जो बल लग रहा है वो कैसा लग रहा है, कितना लग रहा है, 0 पॉइंट, यानी के बीच में जो बल लग रहा है F बराबर वो लग रहा है 0.108 न्यूटन। तो कूलाम के नियम से हम देखेंगे तो यहाँ पे तो F बराबर सूत्र होता है 9 गुणा दस की पावर नौ into Q one Q two upon R square. तो F तो हमारे पास है point one zero eight is equal to nine गुणा दस की पावर नौ Q one Q two multiply R square. तो आर कितना, जीरो पॉइंट पाँच, दो बार लगा सकते हैं, जीरो पॉइंट पाँच मल्टीप्लाई जीरो पॉइंट पाँच। तो ये हो जाएगा हमारे पास, जब क्यू वन क्यू टू का मान निकालेंगे यहाँ से हम, तो ये हो जाएगा वन पॉइंट नहीं, पॉइंट Point one zero eight point five multiply point five upon, क्योंकि इसकी ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगी, इसके नीचे बनवा लेंगे, ये इसके नीचे आ जाएगा। तो ये कितना है यहाँ पे? नौ गुणा दस की पावर नौ। तो ये हो जाएगा हमारे पास Q one Q two equal to, ये हो जाएगा वन ज़ीरो एट गुणा पाँच गुणा पाँच, पावर पहले हल कर लेते हैं यहाँ से, तो तीन और दो पाँच, दस की पावर हो जाएगी माइनस का पाँच, और नीचे हो जाएगा हमारे पास नाइन मल्टीप्लाई दस की पावर नौ। तो Q one Q two equal to ये हो जाएगा बारह नेम एक सौ आठ, बारह पंजे साठ पंजे तीन सौ, बारह ने बारह पंजे साठ पंजे तीन सौ, और दस की पावर कितने हो गए? नौ ऊपर जाएँगे तो माइनस के नौ छह कितने हो गए? पंद्रह हो गए, नौ पाँच चौदह हो जाएँगे माइनस के नौ, और ये माइनस के पाँच हैं ये, तो नौ पाँच कितने हो गए? माइनस के चौदह हो गए। ये किसका मान आ गया हमारे पास? क्यू वन और क्यू टू का मान आ गया यहाँ से। अब उसने क्या कहा है, जब उन्हें आपस में स्पर्श कराकर पुनः उतनी ही दूरी पर रख दिया जाए। जब हम मेरे साथियों हम जानते हैं जब गोलों को आपस में स्पर्श करा के उतनी दूरी पे रखेंगे, जब किसी दो धातुओं को या दो गोलियों को दो आवेशों को जब स्पर्श कराते हैं तो प्रत्येक आवेश पर बराबर आवेश बढ़ जाता है। तो स्पर्श करने के बाद मैं ऐसे लिख दे रहा हूं, स्पर्श करने के बाद प्रत्येक गोली पर आवेश कैसा होगा? समान होगा। तो हमने मान लिया आवेश जो होगा क्यू डैश मान लेते हैं क्योंकि बराबर होगा, तो इसका सूत्र हो जाएगा Q one plus Q two बटे दो। सूत्र होता है ये Q one plus Q two बटे दो। कितनी भी गोले हैं, अगर हमारे पास मान लिया एक बीस कूलाम का आवेश है और एक माइनस का दस कूलाम का आवेश है, तो बीस में से अगर हम स्पर्श कराएँ तो प्रत्येक गोले पर आवेश कितना होगा? भाई बीस में से दस घटा दो, दस बचेगा और दस का आधा कर दो, पांच पांच, इसी प्रकार यहाँ पे हो जाएगा। और फिर उसने कहा है कि वहीं पर रख दिया जाए, यानी जहाँ पहले रखे थे वहीं पर रख देंगे, तो बल इतना लग रहा है, तो सूत्र उठा लेना सीधे वहीं से। तो ये हो जाएगा एफ बराबर नौ गुणा दस की पावर नौ, और ये हो जाएगा Q one plus Q two.
बटे दो का होल स्क्वायर। क्योंकि क्यू डैश, क्योंकि दोनों गोलों पर आवेश बराबर है तो Q one into Q two तो क्यू डैश हो जाएगा, क्यू डैश का होल स्क्वायर कर सकते हैं हम, तो Q one plus Q two का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा। और एफ की वैल्यू दे रखी है यहाँ पे हमें zero point one four four is equal to नौ गुणा दस की पावर नौ, और ये हो जाएगा Q one plus Q two का होल स्क्वायर। दूरी, अब उतनी दूरी पे रखेंगे तो दूरी कितना है यहाँ पे, जीरो पॉइंट पांच है यहाँ पे, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट पांच, जीरो पॉइंट पांच और दो दूनी कितने हो जाएंगे यहाँ पे, चार। अब अगर यहां से हम Q one plus Q two का होल स्क्वायर निकालें तो वही हो जाएगा यहाँ पे भाई zero point one four four multiply point पांच मल्टीप्लाई पॉइंट पांच मल्टीप्लाई फोर और नीचे आ जाएगा हमारे पास नाइन मल्टीप्लाई दस की पावर नौ। पॉइंट यहां से हटा दो, दस की पावर माइनस पांच बढ़ा लो, तो ये हो जाएगा सोलह नहीं एक सौ चवालीस, तो ये हो जाएगा सोलह पंजे अस्सी, अस्सी पंजे चार सौ, चार सौ कितना होगा सोलह सौ, यानी Q one plus Q two का होल स्क्वायर आ जाएगा हमारे पास सोलह सौ मल्टीप्लाई दस की पावर नौ पांच कितने हो गए माइनस के चौदह। यानी देखा जाए तो Q one plus Q two का जो मान आएगा वो हो जाएगा चालीस, चालीस का, क्योंकि स्क्वायर हटाएंगे तो उसके ऊपर वर्गमूल आएगा और वर्गमूल किसका होगा चालीस का होगा और दस की पावर हो जाएगी माइनस की चौदह की आधी हो जाएगी माइनस का सात। ये आ गया क्यू वन क्यू टू का मान। इसको मान सकते हैं समीकरण हम एक का नाम दे सकते हैं इसको हम। अब इसके बाद हमें चाहिए Q one minus Q two का मान। तो अभी हमने अगले सवाल में Q one minus Q two का होल स्क्वायर बताया था, नहीं पता है तो देख लें। Q one plus Q two का होल स्क्वायर और minus four Q one into Q two, तो ये हो जाएगा Q one minus Q two का होल स्क्वायर और इसकी वैल्यू हमें पता है कितनी है सोलह सौ मल्टीप्लाई दस की पावर माइनस चौदह minus four into Q one Q two का मान निकाल चुके हैं हम तीन सौ, तो तीन सौ और मल्टीप्लाई दस की पावर है माइनस का चौदह, तो ये हो जाएगा Q one minus Q two बराबर ये हो जाएगा सोलह सौ मल्टीप्लाई दस की पावर माइनस चौदह माइनस चार तिया हो गया ये बारह सौ, बारह सौ गुणा दस की पावर माइनस हो गए चौदह।
तो ये सवाल हम यहाँ से यहाँ यहाँ कर दे रहे हैं इधर। तो ये हो जाएगा हमारे पास Q one minus Q two बराबर, अच्छा होल स्क्वायर चल रहा है अभी तो, इधर भी लगा लो होल स्क्वायर ये, और ये घटा देंगे तो 16 में से 12 से गए कितने बचेंगे, 400 गुणा 10 की पावर ये हो जाएगा माइनस का 14, और जब इसका स्क्वायर हटाएंगे तो ये हो जाएगा Q one minus Q two बराबर 400 का वर्गमूल होता है 20 गुणा 10 की पावर माइनस सात। समीकरण कितनी हो गई है, दो। अब हमें क्या करना, समीकरण एक ये वाली है और समीकरण दो ये वाली है, इन दोनों को हल करके हम Q1 और Q2 का मान निकाल लेंगे। जब Q1 Q2 का मान निकाल लेंगे तो इधर का तो सबकी समझ में आ गया होगा, तो ये हम रेज कर देते हैं इधर से। अरे हाथ नहीं आ रहा हमारे यार, रुको आगे रहने दो, रहने दो, रहने दो, रहने दो, देखिएगा इधर, जब हम समीकरण एक बार दो को हल करेंगे तो हमारी पहली समीकरण है Q1 plus Q two बराबर चालीस गुणा दस की पावर माइनस सात, ये वाली, और दूसरी ये वाली हो गई Q one minus Q two बराबर बीस गुणा दस की पावर माइनस सात। जोड़ने पर ये खत्म हो जाएंगे तो यहाँ हो जाएगा टू क्यू वन बराबर साठ हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा दस की पावर माइनस सात। तो क्यू वन बराबर हो जाएगा सीधे दो तिया छः तीस, यानी तीस गुणा दस की पावर माइनस सात कूलाम। यानी पहले गोले पर जो आवेश होगा वो कितना होगा, तीस गुणा दस की पावर माइनस सात कूलाम होगा। और हम दूसरे गोले की बात करें अगर, तो दूसरे गोले का मान यहां से निकाल लो तो चालीस में से तीस कम कर देंगे तो वो अपने आप से भी कर सकते हो, तो क्यू टू बराबर आ जाएगा सीधे, यहां पर अगर हम चालीस है ये और चालीस में से तीस कम कर देंगे तो बचेगा दस, यानी दस गुणा पहले गोले पर आवेश हो सकता, यानी प्लस माइनस भी ले सकते हैं हम, यानी प्लस माइनस का हो सकता है यहाँ पे तीस और यहाँ पे भी क्या हो सकता है प्लस माइनस का दस, या तो प्लस का तीस गुणा दस की माइनस सात कूलाम होगा तो दूसरे पे कितना होगा माइनस का दस गुणा दस की पावर माइनस सात कूलाम होगा। अगर पहले पे माइनस का तीस है तो दूसरे पे कितना होगा माइनस का दस गुणा दस की पावर माइनस सात कूलाम होगा। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ी कर लो इसको थोड़ा सा, आगे बढ़ाओ पहले।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेहतरीन एकदम न्यूमेरिकल है सब जितने भी हैं इसमें, इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है सब, इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल होंगे जितने भी होंगे यहाँ पे। ये कह रहा है कि एक बूंद, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, एक बूंद जिसका द्रव्यमान इतना है, द्रव्यमान, तो जो चीजें हैं न्यूमेरिकल में वो नोट कर लेते हैं पहले। तो हमारे पास जो द्रव्यमान है m बराबर वो है 4.8 गुणा 10 की पावर माइनस दस ग्राम, और इसको जब हम किलोग्राम में बदलेंगे तो ये हो जाएगा 4.8 मल्टीप्लाई 10 की पावर माइनस दस, और एक ग्राम में होते हैं 10 की पावर माइनस तीन किलोग्राम। तो इसकी जो वैल्यू आ जाएगी एम की किलोग्राम में, तो हो जाएगा 4.8 मल्टीप्लाई 10 की पावर माइनस तेरह, तेरह किलोग्राम। यानी जो यहाँ पे द्रव्यमान है वो कितना है 4.8 गुणा दस की पावर माइनस तेरह किलोग्राम, तथा जिस पर आवेश, यानी आवेश दे रखा हमें क्यू बराबर कितना है 2.4 मल्टीप्लाई 10 की पावर माइनस का 18 कूलाम। क्षैतिज तथा आवेशित प्लेटों के बीच संतुलन अवस्था में लटके हुए हैं, जिनके बीच की दूरी यानी डी दे रखी है, प्लेटों के बीच की दूरी कितनी है 1 सेंटीमीटर, और जब इसको बदलेंगे तो एक गुणा दस की पावर कितना हो जाएगा माइनस का 2 मीटर। तो हमारे पास द्रव्यमान दे रखा है, आवेश दे रखा है और डी दे रखा है। तो उसने कहा प्लेटों की, दोनों प्लेटों के बीच विभवांतर निकालना है। क्या निकालना है? बी निकालना। पहली बात समझो, जब कोई बूंद किसी वैद्युत क्षेत्र में लटकी हो तो उस बूंद का भार और उसका जो वैद्युत बल है वो दोनों क्या होंगे, आपस में बराबर होंगे। यानी अब संतुलन अवस्था में है, ये कौन सी अवस्था में है? संतुलन अवस्था में है। जब संतुलन अवस्था में है तो हम जानते हैं यहां पर जो एफ होगा वो किसके बराबर होगा, एम जी, और यहां पर जो एफ होगा वो क्या होगा, ई क्यू होगा। क्या होगा यहाँ पे, ई क्यू, यानी ई क्यू बराबर क्या होगा, एम जी। और यहाँ पे जब जी का मान नहीं दे रखा होता तो लगाते हैं 9.8। कितना लगाते हैं, 9.8। संतुलन अवस्था में तो याद रखना, इससे क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन बने हुए हैं कि जब कोई बूंद किसी वैद्युत क्षेत्र में लटकी हो तो उसका भार और उस पर जो लगने वाला वैद्युत बल होता है ई क्यू, वो दोनों आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अब मेरे साथियों हमें निकालना है बी, हमारे पास ई नहीं है, तो हम जानते हैं ई का एक फार्मूला पढ़ा होगा तुमने, ई बराबर क्या होता है, बी अपान डी। तो यहां से हम इसकी जगह ले सकते हैं B upon D into Q बराबर एम जी, और हमें निकालना किसका मान है, बी का, तो इसका सूत्र बन जाएगा हमारे पास एम जी डी बटे क्यू। मान लगा दो फटाफट, तो B is equal to M का मान है हमारे पास 2.4 मल्टीप्लाई 10 की पावर माइनस अट्ठारह नहीं, तेरह है। कितनी है? तेरह। एम का मान कितना है? माइनस तेरह है। इंटू जी का मान नहीं है तो नाइन पॉइंट एट होता है, ये फिक्स है। और डी का मान दे रखा है एक गुणा दस की पावर माइनस का दो। डी का मान कितना है? एक गुणा दस की पावर माइनस का दो। और क्यू का मान दे रखा है हमें कितना है? Two point four. Two point four multiply दस की पावर माइनस अट्ठारह। माइनस अट्ठारह। एम का मान कितना है इसमें? Four point eight. एम का मान कितना है? एम का मान फोर पॉइंट एट है। धोखे से लग गया एम का मान फोर पॉइंट सही। कितना आएगा यहाँ पे? एम का मान होगा एम एम क्यों लगाओ यहाँ पे? तो फोर पॉइंट एट दस की पावर माइनस तेरह। दस की पावर माइनस का तेरह होगा ये, अब सही है। और ये हो जाएगा क्यू का मान कितना है यहाँ पर? टू पॉइंट फोर गुणा दस की पावर माइनस आठ, अब सही है। पॉइंट से पॉइंट जाएगा, चौबीस दूनी अड़तालीस हो जाएँगे यहाँ पे तो बी बराबर आ जाएगा, ये हो जाएगा दो टू सोलह और दो नेम अठारह एक उन्नीस, एक के बाद पॉइंट है और मल्टीप्लाई दस की पावर कितनी हो जाएगी? माइनस अठारह ये हो गई, यानी माइनस के तेरह दो पंद्रह तो ऊपर है और प्लस जाएगा तो दस की पावर प्लस की हो जाएगी अठारह। तो बी इजकल टू आ जाएगा हमारे पास 19.6 मल्टीप्लाई दस की पावर बचेगी यहाँ पे पंद्रह में से अठारह गए, यानी तीन बचेगा यहाँ पे, और तीन बचेगा तो बी बराबर ले सकते हैं हम 1.96 गुणा दस की पावर एक बढ़ जाएगी तो हो जाएगा चार वोल्ट। क्या हो जाएगा? चार वोल्ट। यानी इसका जो आंसर आएगा वो कितना आएगा? 1.96 गुणा दस की पावर चार वोल्ट आएगा। तो मेरे साथियों, जब कहीं पर कोई बूंद किसी वैद्युत क्षेत्र में लटकी है तो उसका भार जो होगा उसके वैद्युत बल के क्या होता है? बराबर होता है। जब किसी आवेश को हम वैद्युत क्षेत्र के अंदर रखते हैं तो उस पर एक बल लगता है, तो वो उसका जो मान होता है वो क्या होता है? एफ बराबर क्या होता है? ई इंटू क्यू होता है। तो जो ई इंटू क्यू होगा वो एम जी के बराबर होगा। अब यहाँ पे हमें बी का मान निकालना था तो ई बराबर हम जानते हैं बी अपान क्या होता है? डी होता है। तो इसकी जगह हम बी अपान डी लगा देंगे और यहाँ से बी का जब मान निकालेंगे तो तिरछी गुणा कर देंगे, तो एम जी डी इंटू क्या हो जाएगा? क्यू हो जाएगा। सबका मान लगा के आंसर करेंगे हल, तो आ जाएगा हमारा वन पॉइंट नाइन सिक्स गुणा दस की पावर चार वोल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन। यहां से क्वेश्चन आएगा तो इस पीडीएफ से कोई क्वेश्चन 2024 में बाहर नहीं जाने वाला है पहले चैप्टर के लिए। और नेक्स्ट वीडियो यानी कल जो मिलेगी इसके गॉस की प्रमेय वाली और वैभव वाली जो है कल पीडीएफ इस पे डाउनलोड की जाएगी। और आज ये वैद्युत क्षेत्र वाला जो चल रहा है, जितना अगर यहाँ से आएगा यूपी बोर्ड का पेपर पूरा पूरा यहीं से हंड्रेड परसेंट यहीं से उठेगा पूरा। तो ये क्वेश्चन देखेंगे, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। चित्रानुसार चार बिंदु आवेश Plus Q, small Q, plus Q तथा स्मॉल क्यू एक ए भुजा वाले वर्ग के कोनों पर स्थित हैं। ये हमारे पास कोई वर्ग है, इसके कोने पर एक कैपिटल क्यू आवेश है, स्मॉल क्यू आवेश है, स्मॉल क्यू है, कैपिटल क्यू है, और जो वर्ग है उसकी भुजा कितनी है, ए है। तो आवेश पर परिणामी वैद्युत बल ज्ञात करो, यानी इस चित्र में दे रखा है, उसमें जरूरत नहीं है, हमें यहाँ पे इसका परिणामी बल निकालना है। जो कैपिटल क्यू यहाँ पे जो आवेश है इस पर हमें ये परिणामी आवेश निकालना है, ये यहाँ पर इसका परिणामी बल निकालना है। यानी जे हमारे पास एफ टू है और जे हमारे पास एफ थ्री है और ये हमारे पास एफ वन है, और यहाँ से ये कोण बनाता है 45 डिग्री ये। और दूसरे पॉइंट पे हमें निकालनी है निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। मेरे साथियों, निकाय की जो वैद्युत स्थितिज ऊर्जा होती है इसका सूत्र होता है one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R. तो पहले तो हमें इस पे बल निकालना है, उसके बाद क्या निकालनी है, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा निकालनी है। देखो क्वेश्चन, सबसे पहले हम निकालेंगे एफ थ्री या एफ वन निकाल लो। तो हम जानते हैं कूलाम के नियम से एक आवेश यहाँ पे क्यू है, यहाँ पे क्या है स्मॉल क्यू है, और इनके बीच की दूरी कितनी है यहाँ पर स्मॉल ए है। तो ये जो बल निकलेगा एफ वन बराबर, जब यहां से हम एफ वन निकालेंगे, पहला पॉइंट है यहां पर, तो जो एफ वन होगा वो होगा नौ गुणा दस की पावर नौ इंटू एक आवेश स्मॉल क्यू है, दूसरा क्या है कैपिटल क्यू है, तो यहां लिख सकते हैं small Q into capital Q, और दूरी इनकी जो है वो कितनी है यहाँ पे ए है, तो ए स्क्वायर, कूलाम का नियम लगा दिया, one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. इसी प्रकार हम एफ टू निकाल सकते हैं यहां से, इसको समीकरण एक डाल सकते हैं हम, और जब एफ टू निकालेंगे तो यहाँ पे भी कैपिटल क्यू है, यहाँ पे भी क्या है स्मॉल क्यू, बीच की दूरी वही है, सेम आएगा। तो ये हो जाएगा, इसको इसकी वैल्यू नहीं लगा के हम इसका सूत्र लिखते हैं क्योंकि हमारे पास आगे वैल्यू नहीं है। तो फोर पाई एप्सिलॉन not, तो इसका भी हो जाएगा small Q into capital Q, और दूरी कितनी है यहाँ पर ए, तो ए स्क्वायर। समीकरण कितनी होगी दो। अब निकालेंगे एफ थ्री, तो यहाँ पर आवेश क्या है कैपिटल क्यू, और उसके यहाँ पे कितना है कैपिटल क्यू, इनकी दूरी क्या है ये वाली है, ए अंडर रूट दो, तो ये वाली दूरी इस्तेमाल की जाएगी यहाँ पर। तो ये हो जाएगा F three equal to one upon four pi epsilon naught, और ये हो जाएगा capital Q into capital Q upon में हो जाएगा अंडर रूट टू ए का होल स्क्वायर। समीकरण कितनी हो गई तीन। अब लिखेंगे क्यू पर परिणामी बल, और जब क्यू पर परिणामी बल निकालेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एफ़ बराबर, तो यहाँ पर एफ़ वन, इसके बीच का कोण कितना है कॉस, तो यहाँ पे लगेगा कॉस 45 क्योंकि क्षैतिज घटक है ये, प्लस एफ थ्री प्लस यहाँ हो सकता है एफ टू कॉस पैंतालीस। देखा जाए तो एफ वन बराबर एफ टू है, एफ वन बराबर क्या है एफ टू है, तो हम जानते हैं यहाँ पे हम ऐसे कर सकते हैं, यहाँ पे एफ वन जब एफ टू के बराबर है तो ये भी 45 है, ये भी 45 है, तो इसको हम लिख सकते हैं टू एफ वन कॉस पैंतालीस, सिंपल होगा थोड़ा, और प्लस एफ थ्री। अब सबकी वैल्यू लगाएँगे हम, तो एफ बराबर हो जाएगा टू एफ वन की वैल्यू आई है one upon four pi epsilon naught small Q into capital Q upon A का स्क्वायर प्लस कॉस पैंतालीस, कॉस पैंतालीस वैल्यू होती है गुणे में वन बाई रूट टू, क्योंकि कॉस पैंतालीस का मान होता है one by root two, plus F three का मान लगा देंगे, तो एफ थ्री की वैल्यू कितनी है one upon four pi epsilon naught into capital Q का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि कैपिटल क्यू कैपिटल क्यू का स्क्वायर कर सकते हैं, और यहाँ पर हो जाएगा दूरी है तो दो, और यहाँ हो जाएगा टू ए स्क्वायर, सीधे सीधे लिख दो। एफ बराबर, तो ये कॉमन ले लेंगे हम one upon four pi epsilon naught, और कैपिटल क्यू कॉमन आ रहा है और नीचे से ए स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा ये तो कैपिटल क्यू और ये और ये कॉमन बाहर हो गया, तो यहाँ बचेगा दो बटे रूट दो और स्मॉल क्यू बचेगा, प्लस यहाँ बचेगा, ये तो बाहर हो गया, और तो यहाँ बचेगा एक क्यू बाहर हो गया तो क्यू अपान यहाँ बचेगा टू, क्योंकि ए स्क्वायर यहाँ से बाहर हो गया है, क्योंकि यहाँ से हमने कॉमन लिया है तो कैपिटल क्यू देखो बाहर आ गया है, ये आ गया देखो यहाँ से, ये भी पूरा बाहर आ गया है, ए स्क्वायर बाहर आ गया, तो यहाँ क्या बचा टू बचा और स्मॉल क्यू बचा वो लिख दिया, और वन अपान रूट दो लिख दिया हमने, ये पूरा बाहर आ गया, एक क्यू बाहर आ गया, एक क्यू बचेगा और ए स्क्वायर बाहर आ गया, तो यहाँ क्या बचेगा दो, तो इसको यहीं छोड़ दो चाहो, और इसको हल करना चाहो तो इसका एलसीएम ले लो भाई, तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q बटे ए स्क्वायर, और इसका जब एलसीएम लोगे तो ये हो जाएगा दो रूट दो, तो यहां से हो जाएगा ये दो दूनी कितने हो गए चार क्यू और प्लस दो से दो कट जाए, यहां हो जाएगा अंडर रूट टू क्यू, तो ये आ गया, यानी इस पर जो परिणामी बल होगा वो होगा one upon four pi epsilon naught Q upon A square four Q plus two under root Q जो भी है दो रूट दो न्यूटन। अब इसका दूसरा भाग देखते हैं, क्या निकालनी है इसकी निकाय की, हमें क्या निकालनी है वैद्युत स्थिति ऊर्जा निकालनी है, तो ये तो हो गया क्यू पर लगने वाला बल का मान। नेक्स्ट अब दूसरा पॉइंट इसका हल करते हैं हम।
दूसरा पॉइंट देखेंगे, निकाय की वैद्युत स्थिति ऊर्जा। तो हम जानते हैं तो इसमें निकाय की एक तो इसके कारण निकलेगी, एक इसके कारण निकलेगी, एक इसके कारण निकलेगी, एक इसके कारण निकलेगी, यानी वन टू थ्री फोर, एक निकलेगी इसके कारण ये क्यू। तो हम देखें अगर निकाय की वैद्युत स्थिति ऊर्जा निकालेंगे तो हम जानते हैं इसका सूत्र होता है, मैं पहले सूत्र बताता हूं, U बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon A का स्क्वायर, यानी आर का स्क्वायर, आर होता है खाली ये, ये होता है इसकी वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का सूत्र। तो सबसे पहले हम जानते हैं अब यहां पर आवेश, इसमें कैपिटल क्यू स्मॉल क्यू, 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 तो ये चारों भुजा पर जो वैद्युत स्थिति ऊर्जा होगी वो कैसी होगी, बराबर होगी। तो अगर हम यहाँ पे हम कुल ऊर्जा की बात करें, निकाय की कुल ऊर्जा, निकाय की कुल ऊर्जा, तो यू बराबर तो चार गुणा भाई स्मॉल क्यू कैपिटल क्यू कहां निकलेगी, तो एक तो ये हो गया, दो तीन चार, तो सीधे ले सकते हैं four A Q capital Q into small plus एक निकलेगी इस विकिरण के कारण, यानी U capital Q Q plus, ऐसे लंबा हो जाएगा, एक निकलेगी यहां से, ये ये वाली निकलेगी यहां से, तो ये हो जाएगा हमारे पास U small Q into small U बराबर चार multiply one upon four pi epsilon naught. अब कैपिटल क्यू स्मॉल क्यू के कारण कितनी, एक तो जे है, एक जे है, एक जे है, तो चार तो जे हो गई, इनके बीच की दूरी क्या है, ए सेम सेम है तुम। तो यहाँ पे आवेश कितना है, capital Q small Q upon A plus capital Q के कारण ये आ गई, इसकी कितनी है दो, जो भी है दो अंडर रूट टू ए, तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught into यानी capital Q into capital Q upon under root two A. इसकी निकालेंगे अब हम, तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught into small Q into small Q, क्योंकि दोनों स्मॉल क्यू है आवेश, बीच की दूरी वही रहेगी, क्या रहेगी, विकिरण है यहाँ पे, तो क्या होगा अंडर रूट टू ए, ये हो जाएगा हमारे पास। यहां से हमने क्या करा, कॉमन ले सकते हैं हम, कैपिटल क्यू कॉमन नहीं आएगा, यहाँ से खाली कॉमन आएगा one upon four pi epsilon naught A, one upon four pi epsilon naught A common आ सकता है यहाँ से, तो यहाँ बचेगा four capital Q into small Q plus यहाँ बचेगा कैपिटल क्यू का स्क्वायर बटे ए अंडर रूट टू, ये तो बाहर हो गया अंडर रूट टू प्लस यहाँ बचेगा हमारे पास स्मॉल क्यू का स्क्वायर अंडर रूट टू, इसको यहीं छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं। तो इस निकाय की वैद्युत स्थिर ऊर्जा क्या होगी, one upon four pi epsilon naught one upon A four capital Q into small Q Q square, क्योंकि जब निकाय की वैद्युत स्थिर ऊर्जा निकालते हैं तो जितने आवेश होते हैं तो इसके बीच निकलेगी, फिर इसके बीच, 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 तो ये पूरी कहलाएगी निकाय की कुल ऊर्जा। और इस निकाय की कुल ऊर्जा आ जाएगी हमारे पास, क्योंकि यहाँ पर चार भुजाएँ हैं तो चारों भुजाओं पर आवेश इस पे small Q capital Q capital Q small Q, तो चार ये हो जाएँगे और बकाया दो विकर्ण ये और ये, तो इसका आंसर आ जाएगा इतना आ जाएगा। Very important question. Next question देखते हैं अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, बहुत वीआईपी क्वेश्चन। बानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस परमाणु वाल अल्फा कण बा अल्फा कण परमाणु होगा, यहाँ पे अल्फा कण उत्सर्जित करता है। एक बानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस है और जो अल्फा कण को उत्सर्जित करता है वो कह रहा है यदि किसी क्षण कण विघटित परमाणु के केंद्र से नौ गुणा दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर की दूरी पर हो तो कण पर कितना बल कार्यरत होगा। एक एक क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पेपर बिल्कुल बाहर नहीं आने वाला। देखिएगा बानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस है, उसने कहा इससे अल्फा कण एक उत्सर्जित करते हैं। अल्फा कण होता है हीलियम का नाभिक, किसका होता है? हीलियम का नाभिक। और हीलियम के नाभिक में हम जानते हैं दो प्रोटॉन होते हैं और दो क्या होते हैं? न्यूट्रॉन होते हैं। जब कोई अल्फा कण निकलेगा तो दो प्रोटॉन को लेकर निकलेगा, यानी जब बानवे यूरेनियम से हम कोई अल्फा कण निकालेंगे यानी two H E four, alpha कण टू एच ई फोर होता है, और जब ये निकलेगा तो ये बचेगा और इधर बचेगा नब्बे थोरियम दो सौ चौंतीस, ये बचेगा आगे। अब वो करा है कि जब इस पे अल्फा कण उत्सर्जित करता है, यदि किसी क्षण कण विघटित परमाणु के केंद्र से, केंद्र से कितनी दूरी पर, इतनी दूरी पर। अब यहाँ पर अगर हम स्ट्रक्चर तैयार करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास, तो दो इधर से गए और नब्बे इधर से गए, यानी कह सकते हैं नब्बे ही क्यू वन आ गया ये, और क्यू टू हो जाएगा हमारे पास टू ई। इनके बीच की दूरी कितनी है? नौ गुणा दस की पावर कितनी है? माइनस पंद्रह मीटर, ये है। तो तुमसे पूछा गया है इसके बीच लगने वाला जो बल है वो कितना होगा। अब Q1 तो आ गया हमारे पास, कितना आ गया? नब्बे ई, और Q2 कितना आ गया मेरे बच्चे? टू ई। आर कितना आ गया है? नौ गुणा दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर। आप बल की बात करें तो कूलाम का नियम one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. तो एफ बराबर तो नौ गुणा दस की पावर नौ तो ये हो गए, और क्यू वन कितना है? नब्बे ई, ये कितना है? Two E upon R square कितना है? कहाँ गया? ये है। तो नौ दो बार लिख लो, नौ गुणा दस की पावर माइनस पंद्रह, नौ गुणा दस की माइनस पंद्रह, नौ से नौ गया, नौ धाम नब्बे, तो एफ बराबर कितना बचा यहाँ पे? भाई ई का मान लगा दो, ई का मान कितना है? वन पॉइंट सिक्स गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस इंटू टू इंटू ई की मान लगाओ वन पॉइंट सिक्स गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस, नीचे नीचे बचा हमारे पास दस की पावर माइनस तीस, ऊपर कितना बचा ये? चलो दस दूनी बीस कर लो यहाँ पे, दस दूनी बीस मान लगा दिया हमने। अब ये हो जाएगा हमारे पास एफ बराबर सोलह सोलह दो छप्पन पाँच सौ बारह, कितना आया? पाँच सौ बारह, इनकी सबकी गुणा कर लो ये, तो पॉइंट एक दो के बाद पॉइंट है लगा दिया हमने, दस की पावर उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस दूनी अड़तीस, एक छूट गया, दस की पावर नौ इधर, उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस दूनी अड़तीस, सोलह सोलह दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन और दूनी पाँच सौ बारह, और एक जीरो लगा लेंगे तो पाँच छः हो गया हमारे पास, सही है। अब इधर बचेगा हमारे पास दस की पावर माइनस अड़तीस और इधर हो जाएगा दस की पावर तीस नौ उनतालीस, भाई तीस और नौ उनतालीस, तो एफ बराबर जो आएगा हमारे पास ये आ जाएगा इक्यावन पॉइंट टू मल्टीप्लाई दस, यानी एफ बराबर आ जाएगा, क्योंकि भाई जानते हैं अड़तीस में से उनतालीस जाएगा दस बचेगा, तो ये हो जाएगा पाँच सौ बारह न्यूटन। कितना आएगा इसका? पाँच सौ बारह न्यूटन। यानी जब हम नब्बे यानी बानवे रेडियम दो सौ अड़तीस से जब कोई अल्फा कण निकालेंगे तो ये अल्फा कण जो होता है दो प्रोटॉन निकालते हैं यहाँ से दो, तो ये दो और नब्बे हो जाएगा, यानी एक आवेश हो जाएगा नब्बे ई के बराबर, दूसरा हो जाएगा टू ई के बराबर, यानी नब्बे ई और कितना हो जाएगा टू ई के बराबर। एक दूसरे दूरी थी दे रखी, कूलाम का नियम लगा दो, आराम से आंसर हल करोगे, इतना आंसर आ जाएगा, इसका आ जाएगा पाँच सौ बारह newton. Very very important question था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत डेरिवेशन है, इंपॉर्टेंट रहेगा ये भी। उसने कहा किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय स्थिति में किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक, यानी अनुदैर्ध्य स्थिति भी कह सकते हैं और हम अक्षीय स्थिति भी कह सकते हैं। निरक्षीय में भी हमने समझा दिया था, अभी कौन सा है, अक्षीय स्थिति में है, समझ लो जल्दी जल्दी करा देते हैं ये। अब हमने क्या करा, एक वैद्युत ध्रुव है तो हमने बता दिया वैद्युत ध्रुव क्या होता है मेरे बच्चे, जिस पर दो आवेश परिमाण में समान हो और प्रकृति में कैसे हो, विपरीत हो। प्रकृति में कैसे हो, विपरीत हो। तो इधर कितना होगा, माइनस क्यू आवेश, और इधर कितना होगा, प्लस क्यू आवेश। एक दूसरे से अल्प दूरी पर स्थित हूँ, कहा हूँ, अल्प दूरी पर स्थित हूँ। मान लिया एक मध्य बिंदु यहाँ पे है ओ, यहाँ से इसकी दूरी कितनी है, एल, और इधर से दूरी कितनी है इसकी, एल, ये कह रहा है। अब सवाल समझते हैं। उसने कहा है अक्षीय स्थिति में, यानी अक्षीय का मतलब होता है उसी अक्ष पर, यहाँ से अक्षीय स्थिति में मध्य बिंदु स्मॉल are दूरी पर एक बिंदु हमने लिया P, क्या लिया, P, और इस पर हमें निकालनी है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। क्या निकालनी है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। हमने कहा था वैद्युत क्षेत्र की जब तीव्रता किसी बिंदु पर निकालते हैं तो प्लस आवेश का निकाली जाती है, तो ये प्लस क्यू आवेश है, तो यहाँ पर जब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तीव्रता निकालेंगे तो ये करेगा प्रतिकर्षण, तो इसकी दिशा हो जाएगी इस तरफ E1, और E2 करेगा आकर्षण, तो इसकी दिशा हो जाएगी इस तरफ E2, और यहाँ पे निकलेगी इसकी परिणामी तीव्रता। मेरे साथियों प्लस क्यू से हम दूरी देखेंगे तो हो जाएगी आर माइनस एल, क्योंकि यहाँ तक भी पूरी आर है तो आर में से एल कम कर जाएँगे, और इसकी दूरी निकालेंगे तो यहाँ हो जाएगी आर प्लस एल। तो ये तो रहेगा इसका चित्र। चित्र बहुत जरूरी है, समझोगे तो पूरा डेरिवेशन यहीं से हो जाएगा। तो इसमें लिख लेना इसकी प्रेम कथा जो भी है, क्या लिखोगे कि माना ए भी एक वैद्युत ध्रुव है जो ऐसे माध्यम में रखा गया है जिसका परावैद्युतांक के है, इसके मध्य बिंदु ओ से आर दूरी पर एक बिंदु पी है जिसपे हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। और लिखना चाहो तो प्लस क्यू आवेश से इसकी दूरी इतनी है, माइनस क्यू आवेश से दूरी इतनी, इसकी इतनी है। तो इसमें हम लिखेंगे कि प्लस क्यू आवेश के कारण, प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु पी पर तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता तीव्रता। तो ये हो जाएगा ई वन बराबर one upon four pi epsilon naught into इसकी दूरी कितनी है? क्यू, दूरी कितनी है यहाँ से? ये है, कितनी हो जाएगी? तो आर माइनस एल का होल स्क्वायर। इसी प्रकार माइनस क्यू आवेश के कारण निकालनी हमें, माइनस क्यू आवेश के कारण निकाल लोगे तो ये हो जाएगा ई टू बराबर one upon four pi epsilon naught into Q upon, और इसकी दूरी है R plus L, R plus का एल, एल का होल स्क्वायर। अब लिखेंगे बिंदु पी पर परिणामी तीव्रता, बिंदु पी पर परिणामी तीव्रता, परिणामी तीव्रता जो होगी वो होगी ई बराबर, अब दोनों की दिशाएँ चेंज हैं, एक की दिशा इस तरफ है, एक की दिशा इस तरफ है, तो आपस में क्या होगा? माइनस होगा, तो यहां हो जाएगा ई वन माइनस क्या होगा? ई टू। इसकी दिशा होगी बीपी की तरफ, इसकी होगी पीए की तरफ। ज्यादा वाली में से कम वाली घटाई जाएगी, तो ई वन वाले में से ई वन है जो कितना है हमारे पास E one, one upon four pi epsilon naught, ये ले लो कॉमन, जगह थोड़ी कम है जल्दी करा देते हैं। तो one upon four pi epsilon naught common ले लिया हमने, तो यहाँ पे जो वैल्यू बची है वो लिख लो। तो कितनी आई यहाँ पे क्यू बटे आर माइनस एल का होल स्क्वायर माइनस, और इसकी दूरी है यहाँ पर Q upon R plus L का होल स्क्वायर। तो ई बराबर, तो इसको क्यू बाहर ले लेंगे तो वन अपान क्या हो जाएगा यहाँ पे फोर पाई एप्सिलॉन not, और जब इसका एलसीएम लिया जाएगा यहाँ पर, क्योंकि क्यू बाहर ले लिया हमने यहाँ पे, ध्यान रखना ये क्यू हमने यहाँ पे बाहर ले लिया है, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे अब, तो इसकी तीसरी गुणा कर दी जाएगी तो आर प्लस एल का होल स्क्वायर माइनस यहाँ हो जाएगा आर माइनस एल का होल स्क्वायर, और नीचे हो जाएगा एलसीएम इसका आर माइनस एल और इंटू हो जाएगा आर प्लस एल का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा ई बराबर Q upon four pi epsilon naught, उसका सूत्र खोल देंगे तो R square plus L square plus two R L, और इसमें माइनस से गुणा कर देंगे तो माइनस का आर स्क्वायर माइनस का एल स्क्वायर माइनस क्या हुआ प्लस का टू आर एल, और नीचे हो जाएगा A square minus B square यानी आर स्क्वायर एल स्क्वायर का होल स्क्वायर। ये, ये कट जाएँगे यहाँ से, आर से स्क्वायर एल स्क्वायर कट जाएगा, तो दो जे है हमारे पास और दो हमारे पास ये हैं।
अब हम समझे बात को ना, हटा दो, इसका कोई जरूरत नहीं है। इसके आगे हल करते हैं तो ये हो जाएगा हमारे पास E बराबर Q upon four pi epsilon naught, तो अंदर बच्चा हमारे पास फोर आर एल बटे R square minus L square का होल स्क्वायर। मेरे साथियों हम जानते हैं अगर आर ग्रेटर देन है एल की तुलना में तो आर स्क्वायर का मान बहुत ही ज्यादा होगा एल स्क्वायर की तुलना में, तो एल स्क्वायर को छोड़ने पर, छोड़ने पर या नगण्य करने पर, जब छोड़ेंगे तो ई बराबर ये हो जाएगा हमारे पास one upon four pi epsilon naught into, और इसको ले लेंगे हम तो ये हो जाएगा हमारे पास फोर, चलो क्यू लिख देते हैं अभी यहाँ पे, फोर आर एल बटे, जब एल छूटेगा तो यहाँ हो जाएगा आर, ये कट जाएगा तो दो दूनी कितने हो गए यहाँ पे, चार हो जाएंगे यहाँ से, तो ई बराबर ये हो जाएगा Q upon four pi epsilon naught, और ये हो जाएगा, इसको तोड़ सकते हैं तो टू, एक कट जाएगा यहाँ से, तो ये हो जाएगा two L, two into two L upon R की घात तीन, तो ये हो जाएगा हमारे पास one upon four pi epsilon naught into two, और गुणा कर देंगे यहाँ पे तो हो जाएगा into two Q L upon R की घात तीन, और हम जानते हैं टू क्यू एल को क्या ले सकते हैं, पी, तो इसका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा ई बराबर क्यू, ओ ई बराबर हो जाएगा हमारे पास, ई बराबर हो जाएगा हमारे पास one upon four pi epsilon naught. अब हम जानते हैं टू क्यू एल की जगह पे आ जाएगा पी, तो हो जाएगा टू पी अपान आर की घात तीन, और ये हमारा रहेगा अक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय स्थिति में जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है वो क्या होती है, ई बराबर one upon four pi epsilon naught two P upon R की घात तीन। एक नेक्स्ट क्वेश्चन और है अभी, बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। वो करा कि दो बिंदु आवेश, क्या करा है, दो बिंदु आवेश, एक पांच गुणा दस की माइनस नौ उन्नीस कूलाम, एक है दस गुणा दस की पावर उन्नीस कूलाम, एक मीटर की दूरी पर पृथक स्थित हैं। दोनों आवेशों को जोड़ने वाली रेखा के किस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगी? बढ़िया क्वेश्चन है। अब इसमें कहा है कि किस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगी, पहले समझो। यानी हमारे पास दो आवेश हैं, कितने हैं यहां पर, दो आवेश, इधर है हमारे पास प्लस पांच गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम और एक है हमारे पास प्लस का दस गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। ये है, ये बिंदु हमने मान लिया ए है और ये बिंदु क्या है, बी है, और इनके जो बीच की दूरी है वो दे रखी है कितनी है, एक मीटर, एक मीटर। अब उसने कहा है दोनों आवेशों को जोड़ने वाली रेखा के किस बिंदु पर, अब देख रहे हैं हमें बिंदु कहां लेना है, इधर लेना है या बीच में लेना है। अब यहां पर दोनों समान आवेश हैं, अगर हम बिंदु यहां पे लेंगे तो तीव्रता निकालते हैं प्लस आवेश के कारण, तो इधर ये करेगा प्रतिकर्षण इस तरफ हो जाएगा और ये करेगा इस तरफ हो जाएगा, तो हमें बिंदु कहां लेना पड़ेगा। हमने मान लेंगे कि प्लस पांच गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम से जो बिंदु है मान लिया यहां से कितना है वो एक्स दूरी पर है, यहां पर कोई बिंदु यहां पे एक्स दूरी पर एक बिंदु पी है और यहां पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है मेरे दोस्तों, जीरो है, शून्य है। तो इधर की दूरी हो जाएगी वन माइनस एक्स, क्या हो जाएगी वन माइनस एक्स, यानी इस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य है। तो इसके कारण हम निकालेंगे तो ये हो जाएगा ई ए और इसके कारण निकालेंगे तो हो जाएगा ये ई बी। ये अब यहां पर परिणामी तीव्रता शून्य है, यानी ई ए बराबर क्या होगा, ई बी होगा। भाई परिणामी तीव्रता शून्य है तो हम मान सकते हैं, यहां लिखेंगे माना प्लस पांच गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम से एक्स दूरी पर बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य है। शून्य है। अब मैं ज्यादा नहीं लिखवा रहा हूं, डायरेक्ट करवा रहा हूं। जब शून्य है तो यहां पर देखा जाए ई ए बराबर क्या होगा, ई बी होगा। जब ई बराबर ई बी होगा, हम जानते हैं किसी बिंदु आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है तो उसका सूत्र याद रखिएगा, मैं यहां लिख दे रहा हूं, तो वो बता चुका हूं, ई बराबर one upon four pi epsilon naught into Q upon R square.
इसकी मदद से ये निकालेंगे तो ये का जब मान निकाला जाएगा तो ये किसके कारण निकल रही इसके कारण। तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught into आवेश यहाँ पे है पाँच गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस और दूरी इसकी है एक्स स्क्वायर। तो ये बराबर होगा क्योंकि परिणामी तीव्रता शून्य है तो ये बराबर क्या होगा? ये भी, और इधर की जब निकालेंगे तो ये आएगा हमारे पास one upon four pi epsilon naught और ये हो जाएगा दस गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस बटे वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा। इससे ये खत्म, उन्नीस से ये खत्म, तो यहाँ बचेगा फाइव अपान एक्स का स्क्वायर और यहाँ बचेगा दस अपान वन माइनस एक्स का स्क्वायर। तो मेरे साथियों वन माइनस एक्स स्क्वायर यहाँ पहुँचा दूँगा मैं, वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर, और यहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा दस बटे पाँच, जो भी है, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, एक, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन माइनस एक्स बटे एक्स का होल स्क्वायर ले सकता हूँ मैं यहाँ पे, और बराबर हो जाएगा दो, और जब रूट हटाया जाएगा यहाँ पर तो ये हो जाएगा हमारे पास one minus x upon x बराबर अंडर रूट टू, और जब तिरछी गुणा करूँगा मैं इसकी तो ये हो जाएगा अंडर रूट टू एक्स बराबर वन माइनस एक्स। तो मेरे साथियों रूट टू एक्स इधर आके प्लस का एक्स हो जाएगा ये, और ये हो जाएगा वन, तो ये हो जाएगा एक्स कहाँ ले लेंगे तो यहाँ से हो जाएगा under root two plus one बराबर वन, और जब यहाँ से हम एक्स वैल्यू निकालेंगे, जब एक्स वैल्यू निकाली जाएगी यहाँ से तो ये हो जाएगा one upon under root two plus one. इसका हम परिमेयकरण कर देंगे तो इसमें हम रूट टू माइनस वन से गुणा भाग कर सकते हैं, और जब गुणा भाग करेंगे हम तो ऊपर तो हो जाएगा under root two minus one मेरे साथियों, और यहाँ देखो ये तो ये बन जाएगा a square minus b square, यानी रूट टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। तो एक्स बराबर, और हम जानते हैं रूट टू की जो वैल्यू होती है वो होती है one point four one four minus one बटे ये हो जाएगा टू माइनस वन, ये वैल्यू फिक्स है इसकी। तो जो एक्स बराबर आएगा वो आ जाएगा पॉइंट फोर वन फोर लिख सकते हैं इसको हम, और यहाँ बचेगा वन, यानी एक्स बराबर जो आंसर आएगा वो आ जाएगा पॉइंट फोर वन मीटर। और सेंटीमीटर बदलोगे इसे अगर तो ये हो सकता है एक्स बराबर आ सकता है सेंटीमीटर में लिख सकते हैं, यानी पाँच गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम से पॉइंट फोर वन मीटर की दूरी पर जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी वो क्या होगी, शून्य होगी। तो इसमें आंसर लिखेंगे हम कि प्लस पाँच गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम से जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता पॉइंट फोर वन मीटर की दूरी पर क्या होगी, शून्य होगी।
तो बढ़िया क्वेश्चन था ये, और जितने भी इस पीडीएफ में जितने भी क्वेश्चन हैं वो यूपी 2024 के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही है। अब कल हम लाएँगे गॉस की प्रमेय और विभव के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सिलेक्शन होगा, यहाँ पे कलेक्शन जो भी है कराएँगे बढ़िया सा, ठीक है। तो ये जो भी है, बंद कर दो इसको, कहाँ से बंद करें?